हेलो फ्रेंड्स, jigisha'skitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे नायलॉन पोहा का चिवड़ा। ये चिवड़ा बहुत ही क्रिस्पी एंड क्रंची लगता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा। शाम की छोटी-छोटी भूख में बच्चों को आप ये स्नैक्स दे सकते हैं। ये बहुत ही हेल्थी स्नैक्स है। इस चिवड़े की सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसमें बहुत ही कम तेल का यूज़ होता है, तो ये हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो चलो बनाते हैं नायलॉन पोहा का चिवड़ा। फ्रेंड्स, रेसिपी देखने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैंने ५०० ग्राम नायलॉन पोहा लिया है और इसको मैंने अच्छे से एक छलनी से छान लिया है। यहाँ पर मैंने एक छोटी कटोरी कच्ची मूंगफली ली है, ये करी लीव्स, लाल मिर्ची पाउडर, ये काजू को मैंने दो भाग में कट कर लिया है, हल्दी पाउडर, पिसी हुई चीनी, नमक, सूखी द्राक्ष और 2 से 3 बड़े चम्मच तेल। सबसे पहले हम पोहा को ड्राई रोस्ट करेंगे। गैस की आंच को हम मीडियम रखेंगे और इसे लगातार हिलाएंगे ताकि सब जगह से अच्छे से पक जाए, भून जाए। देखिए पोहा अच्छे से भून गया है। हमें इसे चेक कर लेना है। हाथ में लेके हम इसे ऐसे दो उंगली में लेके मसलेंगे तो ये इसका बारीक भूका हो जाएगा। देखिए, मतलब कि हमारा पोहा अच्छे से सीख गया है, भून गया है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ एक बर्तन। अब हम पोहा को एक बर्तन में निकाल देंगे और सेम कढ़ाई में हम पोहा का मसाला तैयार करेंगे।
अब हम कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल डाल के इसे गर्म होने देंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें करी लीव्स को डालें। करी लीव्स को मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके इसे एक साफ कपड़े से पोंछ लिया था। अब मैं इसके अंदर मूंगफली डालूंगी। मूंगफली थोड़ी भून जाए तो इसके अंदर मैं काजू डालूंगी और इसे भी थोड़ा मिक्स कर लूंगी। अब मैं इसके अंदर हल्दी पाउडर और नमक डालूंगी, इसको मिक्स कर लूंगी। अब मैं इसके अंदर चीनी पाउडर डाल रही हूँ, इसे भी मैं मिक्स कर लूँगी। अब भुने हुए पोहा को डालूंगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। गैस की आंच मैंने थोड़ी मीडियम रखी है। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए, पोहा को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक से दो मिनट हम इस तरह से इसको मिक्स करते हुए चलाएंगे ताकि मसाले और पोहा अच्छे से मिक्स हो जाए। हमारा crispy and crunchy नायलॉन poha बनके तैयार हो गया है। अब मैं गैस ऑफ करूंगी और इसे एक सर्विंग डिश में निकाल दूंगी। देख सकते हैं आप। देखिए फ्रेंड्स, हमारा crispy and crunchy नायलोन पोहा का चिवड़ा बनके तैयार हो गया है। पोहा ठंडा हो जाए इसके बाद में आप इसे एक कंटेनर में भर के रख दीजिए। एक महीने तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं और इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी है।
आपको मेरे पोहा की रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को शेयर करें। तो चलो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।